हेलो एवरीवन, मैं पूनम, Punam's Easy Recipes में आपका स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सब मज़े में होंगे और ठंडे का भी मज़ा ले रहे होंगे। ठंडे में नए नए डिशेस या गर्मा गर्म कोई भी डिशेस बनाकर खाना, चटपटा खाना बहुत ही अच्छा लगता है। आज एक मैं रेसिपी लेकर आई हूँ, Palak ke Paraathe. तो आज मैं Palak ke Paraathe बनाने जा रही हूँ। तो चलिए आप इस वीडियो को एंजॉय कीजिए। हम Palak ke Paraathe बनाते हैं।
देखिए, मैंने Palak को धोकर अलग कर लिया है। अब इसके डंठल को हम अलग करेंगे। सिर्फ पत्ता वाला भाग हम लेंगे, कुछ इस तरह से, इस तरह से हम चुन लेंगे अच्छे पत्ते को और इसे हम मिक्सर जार में ग्राइंडिंग कर लेंगे। एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। इसमें हम बिल्कुल भी पानी नहीं मिलाए हैं, बस ये Palak का ही ग्राइंडिंग जो हुआ है उसी का पानी है। आप इस Palak का जो पेस्ट है, जो ग्राइंडिंग मैंने किया है, इसमें हम जितना ही Palak का पेस्ट है उतना ही हम आटा लेकर उसे एक अच्छा सा डो बनाएँगे, सॉफ्ट डो बनाएँगे। इसमें एक्स्ट्रा पानी हमें ऐड नहीं करना है। हम धीरे से आटा डालेंगे इसमें। स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा ajwain, कुछ कटा हुआ हरी मिर्च लेंगे हम, ये ऑप्शनल है। इसके जगह पर हम लाल मिर्च का पाउडर भी ले सकते हैं, जो घर पर हम दरदरा कूट कर बनाते हैं। अब थोड़ा सा हम अदरक का पेस्ट डालेंगे और इसे हम अच्छा सा सॉफ्ट डो बना लेंगे पराठे के लिए। याद रहे इसमें अब हम इसे अच्छी तरह से गूँथ लेंगे। याद रहे इसमें हमें कोई भी एक्स्ट्रा पानी नहीं डालना है। Palak में जो पानी है, जो Palak का खुद का ग्राइंडिंग हुआ जो पानी है, उसी से हम आटा गूंदेंगे। और अगर थोड़ा सा गीला लगे आटा या आटा की ज़रूरत पड़े, हम एक्स्ट्रा आटा डाल सकते हैं और अच्छा सा एक सॉफ्ट डो बना लेंगे।
मैं यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच refined oil यूज़ कर रही हूँ। जो डो हम बना रहे हैं वो सॉफ्ट रहे इसलिए। इससे पराठे भी सॉफ्ट बनता है। इससे अच्छी तरह से गूंदने के बाद हम 10 से 15 मिनट तक एक साइड रख देंगे और फिर हम पराठे बनाएँगे। 10 से 15 मिनट हो गया है। अब हम इसे अपने मनपसंद अनुसार पराठे बेल कर सेक लेंगे। अब हम इसे अपने पसंद के अनुसार या फिर जैसे आपको इजी लगता है पराठे बेलने के लिए, ट्रायंगल या स्क्वायर साइज़ जैसे भी बेल सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा रिफाइन ऑयल यूज़ कर रहे हैं अंदर की तरफ़ और ट्रायंगल शेप में मैं पराठे बेल रही हूँ। बस इसी तरह से हमें सारे पराठे बेल लेना है एक एक करके। मैं यहाँ चार से पाँच पराठे बनाकर दिखा रही हूँ आपको। बाकी के सारे पराठे ऐसे ही बनाना है। अब हम इन पराठों को सेक लेते हैं एक एक करके और मैं यहाँ पर refined oil यूज़ करूँगी। आप चाहे तो butter भी यूज़ कर सकते हैं। मैं बाद में इसमें butter डालूँगी। आप चाहे तो पूरी तरह से इसे butter से ही बना सकते हैं। बस इस तरह से मैं सारे पराठे सेक लूँगी।
देखिए, मैंने सारे पराठे एक एक करके सेक लिया है और मैंने butter से गार्निश कर लिया है। मैंने यहाँ पर हरी धनिया की चटनी और दही के साथ सर्व किया है और कुछ सलाद मैंने ले लिया है। बस इसी तरह से हमें Palak ke Paraathe बनाना है।
तो ये रहे Palak ke Paraathe। देखिए, Palak ke Paraathe बनाना सबके जो तरीके हैं अलग-अलग होता है। कोई इसे बॉईल करके बनाते हैं, कोई इसे कच्चा ही ग्राइंडिंग करके बनाते हैं। तो मैंने इसे बनाया है, मैं अपने तरीके से बनाई हूँ। तो आप कोशिश कीजिए एक बार ऐसे ही बनाकर देखिए अपने घर पर। आ, वही है, इंग्रेडिएंट अगर एक ही होता है, तरीके अलग हो जाता है बनाने के, तो टेस्ट में भी फ़र्क आता है। तो ये मैं इस तरह से Palak ke Paraathe बनाती हूँ। आप एक बार कोशिश कीजिए इस तरह से बनाकर खाएं और इसका मज़ा लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं next video में कोई एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye.